दोस्तों जय श्री राधे। आप सभी मित्रों का हम अपने YouTube channel Chauhan ज्योतिष में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। दोस्तों हाजिर हैं हम आपकी सेवा में कुंडली कैसे देखें का अगला वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हमारी जन्म कुंडली में दूसरे भाव के स्वामी यानी धनेश का द्वादश भाव में अलग अलग बैठने का क्या फल होगा। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, और अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है या कुछ जानकारी आपको हमारे वीडियो से मिलती है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों जानते हैं। प्रथम भाव, किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यदि लग्न में हो यानी पहले भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति कृपण, व्यवसायी, कुकर्मी, धनी, विख्यात, सुखी, ऐश्वर्यवान और प्रतिष्ठित होता है। द्वितीय भाव, किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यदि धन भाव यानी द्वितीय भाव में ही स्थित हो तो ऐसा व्यक्ति धनवान, धर्मात्मा, लोभी, चतुर, धनार्जन करने वाला, व्यापारी, यशस्वी और दानी होता है। तीसरे भाव में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी यदि तीसरे भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति व्यापारी, कलह करने वाला, कलाहीन, चोर, चंचल, विनयी और ठग होता है। चौथे भाव में यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी यानी धनेश यदि चौथे भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति पिता से लाभ पाने वाला, सत्यवादी, दयालु, दीर्घायु, मकान वाला, व्यापार में लाभ पाने वाला और परिश्रमी होता है। पांचवें भाव में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यदि पांचवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति पुत्रों के द्वारा धनार्जन करने वाला, सत्कर्म करने वाला, प्रसिद्ध, कृपण और अंतिम जीवन में दुखी होता है। छठे भाव में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यदि छठे भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति धन संग्रह में तत्पर, शत्रुहंता, भूमि से लाभ पाने वाला, कृषक, प्रसिद्ध और सेवा का कार्य करने वाला होता है। सातवें भाव में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी अगर सातवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति भोग विलासवती, धन संग्रह करने वाली श्रेष्ठ स्त्री का पति होता है। ऐसा व्यक्ति भाग्यवान, स्त्री प्रेमी और चंचल स्वभाव का होता है। आठवें भाव में यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी यानी धनेश यदि आठवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति।
पाखंडी, आत्मघाती, भाग्य पर विश्वास करने वाला, आलसी और परोपकारी होता है। नवें भाव में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यानी दूसरे भाव का स्वामी अगर नौवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति दानी, प्रसिद्ध पुरुष, धर्मात्मा, मानी और विद्वान होता है। दसवें भाव में अगर किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी दसवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति राज्यमान, धन लाभ पाने वाला, भाग्यशाली, सरकार की तरफ से मान पाने वाला और श्रेष्ठ आचरण वाला होता है। ग्यारहवें भाव में किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यदि ग्यारहवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति प्रसिद्ध व्यापारी, परम धार्मिक, विख्यात, विजयी, ऐश्वर्यवान और भाग्यशाली होता है। बारहवें भाव में यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में धनेश यानी दूसरे भाव का स्वामी कुंडली के बारहवें भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति कोई निंदनीय ग्राम में रहने वाला, कृषक, अल्पधनी, प्रवासी और नीच साधनों द्वारा आजीविका करने वाला होता। यदि धनेश क्रूर ग्रह हो या पापी हो तो इसका विपरीत फल समझना चाहिए, किंतु क्रूर धनेश तीन, छः और ग्यारहवें भाव में हो तो यह अच्छा होता है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे।